बहुत बहुत स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने चैनल CivilEngineersbro पे। तो आज हो गया है 21 जून 2021 और आज का बिहार अमीन एवं सभी परीक्षाओं हेतु सेट प्रैक्टिस श्रृंखला 30 शुरू करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। भविष्य में बता दें कि बिहार एग्ज़ाम, बिहार में जितने भी एग्ज़ाम होंगे उनसे रिगार्डिंग सारा अपडेट आपको मिलेगा, साथ में परीक्षा की भी तैयारी कराई जाएगी। तो चलिए आज के पहले प्रश्न को देखते हैं। आप सभी कोशिश करेंगे सभी प्रश्नों का अपने अपने कमेंटों में उत्तर देना। तो पहला आज का प्रश्न है, भारत की पहली महिला जो विश्व सुंदरी चुनी गई थी। ऑप्शन है Lara Dutta, Rita Faria, Priyanka Chopra, Diana Hayden. जी हाँ दोस्तों, तो बता दो बता दूं कि इसका जवाब सबको पता होगा, बी सही उत्तर हो जाएगा रीता फारिया। भारत की पहली महिला जो विश्व सुंदरी चुनी गई थी वह रीता फारिया थी। जी हाँ दोस्तों, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। आज का दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से अशोक का उत्तराधिकारी कौन था? निम्नलिखित में से अशोक का उत्तराधिकारी कौन था? ऑप्शन है कुणाल, बिंदुसार, राहुल, बृहद्रथ। ठीक है, तो बता दूं कि टू का जो सही उत्तर हो जाएगा वह कुणाल हो जाएगा। अशोक का उत्तराधिकारी जो था वह कुणाल था। Option A is the right answer. चलिए अगले प्रश्न को चलते हैं। आज का तीसरा नंबर प्रश्न है, दालों से क्या क्या प्राप्त होता है? दालों से प्राप्त होता है, क्या प्राप्त होता है यह बताना है। विटामिन, वसा, कैल्शियम और प्रोटीन। उम्मीद करते हैं कि सभी को पता होगा। तो थ्री का जो सही उत्तर हो जाएगा वह प्रोटीन हो जाएगा, डी। जी हाँ दोस्तों, थ्री का डी सही उत्तर हो जाएगा। दालों से हमें प्रोटीन प्राप्त होता है। चलिए अगले प्रश्न को चलते हैं। और अगला प्रश्न है, अंग्रेजों का सर्वाधिक विरोध निम्नलिखित में से किसने किया था? ऑप्शन है राजपूतों ने, मुगलों ने, सिखों ने, मराठों ने। तो बताना है कि अंग्रेजों का सर्वाधिक विरोध निम्नलिखित में से किसने किया था। ठीक है, तो बता दूं कि फोर का जो सही उत्तर हो जाएगा वह सी हो जाएगा, सिखों ने। अंग्रेजों का सर्वाधिक विरोध जिसने किया था वह सिख सिख लोग हैं। तो ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को चलते हैं। आज का पांचवा नंबर प्रश्न है, प्रश्न है आठ अक्टूबर को प्रतिवर्ष क्या मनाया जाता है? ऑप्शन है भारतीय वायुसेना दिवस, भारतीय नौसेना दिवस, पृथ्वी दिवस, भारतीय थल सेना दिवस। तो बताना है आठ अक्टूबर को प्रतिवर्ष क्या मनाया जाता है। तो फाइव का जो सही उत्तर हो जाएगा वह भारतीय वायुसेना दिवस हो जाएगा। आठ अक्टूबर को प्रतिवर्ष जो है भारतीय वायुसेना दिवस मनाया जाता है। अगले प्रश्न में चलते हैं। छठा नंबर प्रश्न है, दूध से दही जमता है, कैसे जमता है, किसके द्वारा जमता है, यह बताना है। ऑप्शन है कवक द्वारा, नीले शैवाल द्वारा, बैक्टीरिया द्वारा, हरित कवक द्वारा।
तो छः का जो सही उत्तर हो जाएगा वह हो जाएगा सी, बैक्टीरिया द्वारा। दूध से दही जो जमता है वह बैक्टीरिया द्वारा जमता है। चलिए अगले प्रश्न को चलते हैं। आज का सातवां नंबर प्रश्न है, ध्वनि का सर्वाधिक वेग होता है किस माध्यम में होता है यह बताना है। वायु में होता है, जल में होता है, स्टील में होता है, निर्यात में होता है। तो बता दूं कि सेवन का जो सही उत्तर हो जाएगा वह स्टील हो जाएगा सी। ध्वनि का सर्वाधिक वेग जो है ठोस में होता है, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए, तो स्टील हो जाएगा। बता दूं कि अब तक आप लोगों ने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर ले। वहाँ पे आपको हर रोज़ रात के दस पंद्रह में, रात्रि के दस पंद्रह में क्विज कराया जाता है, जहां आपको जीएस, मैथ एवं हिंदी के सारे प्रश्न होते हैं। आप किसी भी एग्ज़ाम में बैठते हैं, सभी एग्ज़ामों के लिए उपयोगी होगा। और हर रोज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल पे शाम के सात पंद्रह में ज़रूर जुड़े, यहाँ पे भी जीएस टेस्ट लिया जाता है। और आपको बता दूं कि जीएस टेस्ट में शामिल होकर बिहार के सभी एग्ज़ामों एवं देश के सभी एग्ज़ामों में आप अच्छे मार्क्स उठा सकते हैं, अचीव कर सकते हैं। तो आठवां नंबर प्रश्न है, केंद्रीय पशु चिकित्सा अनुसंधान स्थित है, कहाँ स्थित है यह बताना है। ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पश्चिम बंगाल, हरियाणा में। ठीक है, तो जो एट का सही उत्तर हो जाएगा वह बता दूं कि वह हो जाएगा उत्तर प्रदेश में। केंद्रीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान जो है उत्तर प्रदेश में है। Option A is the right answer हो जाएगा। अगले प्रश्न को चलते हैं। आज का नौवां नंबर प्रश्न है, इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? ऑप्शन है खुदीराम बोस, सुभाष चंद्र बोस, महात्मा गांधी, भगत सिंह। अगर इसका जवाब नहीं पता है तो किसका जवाब पता होगा आप लोगों को? उम्मीद करते हैं इसका जवाब सभी को पता होगा। तो भगत सिंह द्वारा यह नारा दिया गया था, इनकलाब जिंदाबाद का नारा। ठीक है, option D is the right answer हो जाएगा। अगले प्रश्न को चलते हैं। आज का नौवां नंबर प्रश्न देखते हैं। चलिए आज का दसवां नंबर प्रश्न देखते हैं। दसवां नंबर प्रश्न है, शिवाजी सर्वाधिक प्रभावित थे, किससे प्रभावित थे यह बताना है। मीराबाई से, हजरत महल से, जीजाबाई से या चांद बीबी से। तो शिवाजी किससे सर्वाधिक प्रभावित थे यह बताना है। तो जो टेन का सही उत्तर हो जाएगा वह हो जाएगा सी, जीजाबाई से बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए शिवाजी। चलिए अगले प्रश्न को चलते हैं। आज का इलेवन नंबर प्रश्न देखते हैं। राजा राम मोहन राय निम्नलिखित में से किससे संबंधित नहीं है, यह यह बताना है। ठीक है, राजा राम मोहन राय निम्नलिखित में से किससे संबंधित नहीं है? ऑप्शन है विधवा पुनर्विवाह से, संस्कृत शिक्षा से, सती प्रथा से, अंग्रेजी शिक्षा से। ठीक है, चार ऑप्शन दिए गए हैं। इलेवन का सही उत्तर बताना है। तो बता दूं कि इलेवन का सही उत्तर हो जाएगा वह हो जाएगा बी, संस्कृत शिक्षा से। जी हाँ दोस्तों, राजा राम मोहन राय जो है संस्कृत शिक्षा शिक्षा से संबंधित नहीं है, बाकी सभी से संबंधित है। चलिए अगले प्रश्न को चलते हैं। आज का ट्वेल्व नंबर प्रश्न है, बहुत ही शानदार प्रश्न है।
प्रश्न यह है कि किस मुगल शासक ने दो बार शासन किया है? किस मुगल शासक ने दो बार शासन किया है? ऑप्शन है शाहजहां, हुमायूं, बाबर, जहांगीर। जी हाँ दोस्तों, चार ऑप्शन दिए गए हैं, यह बताना है कि किस मुगल शासक ने दो बार शासन किया है। तो बता दूं कि ट्वेल्व का सही उत्तर हो जाएगा, वह हो जाएगा हुमायूं, बी। तो एकमात्र यह मुगल शासक है जो कि दो बार शासन किया, हुमायूं, बी ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न को चलते हैं। आज का तेरहवां नंबर प्रश्न है, सिंधु सभ्यता के लोगों के घर बने होते हैं, कच्ची ईंटों के बने होते हैं, पक्की ईंटों के बने होते हैं, लकड़ी के बने होते हैं या पत्थरों के बने होते हैं। ठीक है, सिंधु सभ्यता के लोगों के घर बने होते हैं, यह बताना है। तेरह का सही उत्तर हो जाएगा, वह हो जाएगा बी, पक्के ईंटों के बने होते हैं। सिंधु सभ्यता के घर जो बने होते थे वह पक्के ईंटों के बने होते थे। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। आज का फोर्टी नंबर प्रश्न देखते हैं, किसी राज्य के विधानसभा में कम से कम कितने सदस्य हो सकते हैं? विधानसभा में कम से कम, क्वेश्चन को आप रिपीट करें, किसी राज्य के विधानसभा में कम से कम कितने सदस्य हो सकते हैं? ऑप्शन है सिक्सटी, सेवेंटी, एट्टी और फिफ्टी। तो फोर्टीन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, किसी भी राज्य के विधानसभा में कम से कम साठ सदस्य हो सकते हैं, तो फोर्टीन का ए सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न को चलते हैं। आज का फिफ्टी नंबर प्रश्न है, रासायनिक अभिक्रिया को प्रभावित करने वाले भौतिक कारक कौन-कौन से हैं? रासायनिक अभिक्रिया को प्रभावित करने वाले भौतिक कारक कौन-कौन से हैं? ठीक है, ऑप्शन है, इसमें पांच ऑप्शन दिया गया है, अभिक्रिया की सांद्रता, तापमान, पृष्ठ क्षेत्र, उत्प्रेरक की उपस्थिति एवं डी में है उपयुक्त में से कोई नहीं या उपयुक्त में से एक से अधिक। ठीक है, तो आप क्वेश्चन एक बार और पढ़ ले, रासायनिक अभिक्रिया को प्रभावित करने वाले भौतिक कारक कौन-कौन से हैं? तो बता दें कि इनमें ये ऑप्शन ई सही उत्तर हो जाएगा, एक से अधिक हो जाएंगे। ठीक है, तो फिफ्टीन का जो है ई सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन ई क्या है, उपयुक्त में से कोई नहीं या उपयुक्त में से एक से अधिक, तो ऑप्शन ई सही हो जाएगा, एक से अधिक है रासायनिक अभिक्रिया को प्रभावित करने वाले। ठीक है, आज के क्यूटीडी प्रश्न को देखते हैं, बहुत ही इजी क्यूटीडी प्रश्न है। क्यूटीडी प्रश्न है, सीमांत गांधी उपनाम से विख्यात है, जो है यह उपनाम है, किन का उपनाम है यह बताना है। ऑप्शन है राजीव गांधी, फिरोज गांधी, खान अब्दुल गफ्फार खान, जे वी कृपलानी। बता दें कि क्यूटीडी प्रश्न, आज के क्यूटीडी प्रश्न का सही उत्तर आपको नेक्स्ट डे यानी कि 22 जून के वीडियो में मिल जाएगा। चलिए कल के यानी 20 जून के क्यूटीडी प्रश्न का सही उत्तर जानते हैं।
तो प्रैक्टिस सेट श्रृंखला ट्वेंटी वन ट्वेंटी नाइन का क्यूटीडी प्रश्न देखते हैं। देखिए क्यूटीडी प्रश्न था यह, लकड़ी की आयु ज्ञात करने में सहायक है। क्या सहायक है यह बताना था। ऑप्शन था कार्बन फोर्टीन, यूरेनियम, कोबाल्ट, पोलोनियम। तो बता दें कि इसका सही उत्तर हो जाएगा कल के प्रश्न यानी ट्वेंटी जून के क्यूटीडी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, वह हो जाएगा कार्बन फोर्टीन। लकड़ी की आयु जो है ज्ञात करने में यह कार्बन फोर्टीन बहुत ही सहायक है। ठीक है, तो कार्बन फोर्टीन सही उत्तर हो जाएगा। चलिए इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि आपके साथ साथ आपके अपने दोस्त भी जो है आगामी एग्जाम में अच्छे मार्क्स उठा पाए। वीडियो को बहुत, वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।